स्वागत है आपके अपने चैनल prakritigyaan पे। दोस्तों, आज मैं आप लोग के सामने एक नया प्लांट और लेके आ रहा हूँ। दोस्तों, आज मैं हैंगिंग प्लांट के कुछ काफ़ी बेहतरीन प्लांट के बारे में आपको बताऊंगा, उसे दिखाऊंगा और उनकी केयर कैसे करें, ये सारी डिटेल मैं आपको बताने वाला हूँ। तो तो अगर आप मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो अच्छी लगे और मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझसे दोस्ती कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो चलिए वीडियो की स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने ये हैंगिंग पॉट लिया था, करीबन मुझे नब अस्सी रुपये में पड़ा था। और ये देखिए, मैंने कोकोनट सेल में इसमें लीव मोड और कोको पीट मिला के इसे लगा दिया है और इसका नाम TangledHeart है। और ये प्लांट थोड़ा सा मॉइस्चर काफ़ी पसंद करता है और शेडी एरिया में काफ़ी अच्छी ग्रोथ होती है। और देखिए, छोटा सा कोकोनट सेल में कितना बुशी और घना हो गया है और काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दिख रहा है। और ये दोनों पोट मैंने लाया था अस्सी अस्सी रुपया में। इसमें मैंने चार्ली बेल के कुछ छोटा सा प्लांट था मैंने लगा दिया है। लीव मोड पत्तियों वाला खाद का यूज़ किया था और इसमें कोकोपीट मिला दिया था। तो इसमें ये अच्छा ये देखने मिला कि इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है और प्लांट काफ़ी हेल्दी लुक नज़र आते हैं। और ये देखिए, मैंने बेस्ट वेस्ट मटेरियल से जो दो लीटर का बोतल होती है ना, पेप्सी कोका कोला, उसे मैंने बॉटम साइड में काट के इसे लगा दिया था और कितना बूशी लुक हो गया है। इस प्लांट का नाम नहीं पता, लेकिन देखने में काफ़ी अच्छा दिखता है। और इसकी सॉइल में मैंने वही कोकोपीट और लीव मोड का इस्तेमाल किया था। और इधर और ये काफ़ी अट्रैक्टिव दिखती है। और ये देखिए, एक ये मिट्टी का हैंगिंग पॉट है और इसमें मैंने केवल सैंड मिलाया था और थोड़ा सा खाद मिलाया था। और ये कुछ महीना बरसात में काफ़ी अच्छी दिखती है और उसके बाद इस तरह से ये इसकी लुक ख़राब हो जाती है। तो आप डिफरेंट देख सकते हैं कोकोपीट और लीव मोड का। और और इधर देखिए, मैंने छोटा सा एक छोटा मग बीस रुपए में मैंने ख़रीदा था और उसमें मैंने wonderingJew, ये भी मैंने कटिंग से ग्रो किया था, लगा दिया है। और सेम प्रोसेस मैंने कोकोपीट और लीव मोड का इस्तेमाल किया था। और फर्टिलाइज़र के रूप में मैं इसमें कभी-कभी ये डाल देता हूँ, मस्टर्ड केक का लिक्विड फर्टिलाइज़र इसमें डाल देता हूँ। तो मैंने देखा कि प्लांट कुछ ख़राब तो नहीं हुए, पर उनकी ग्रोथ कुछ अच्छी हो जाती है। और इसमें भी मैंने यूज किया था चार्ली बेल में। और तो इसके पत्ते थोड़े से बड़े और थोड़ी सी ग्रोथ मुझे देखने मिली।
ये देखिए, और इसकी कटिंग काफ़ी इजीली ग्रो हो जाती है। इस तरह से ये नोड एरिया को आप कटिंग कर लीजिए और कोकोपीट और लीफ मोड या खाद का यूज़ करते हो, वर्मी खाद, उसमें आप इसे लगा दें और शेडी एरिया में रखें। कुछ दिनों में ही वहाँ से रूट नहीं निकल आएगी और प्लांट आपके बढ़ने लग जाएंगे। और इसे मैंने एक बड़ा सा कटहल पेड़ जैक फ्रूट में हैंग कर दिया है, ये देखें। और ये TangledHeart का ये मैंने थोड़ा सा कटिंग लगा दिया है, इसलिए अभी कुछ ये प्लांट अभी ग्रो नहीं हुए, इसलिए थोड़ा सा मुरझाल जैसे लग रहे हैं। पर ये देखिए, ये कोकोनट शेल में मैंने इसे छोटे से लगाया और कितना सुंदर और अट्रैक्टिव दिख रहा है। ये भी मैंने वेस्ट मटेरियल से बनाया था। और इसके पत्ते के साइज आप देख रहे हैं, देख सकते हैं कितने चपटे और बड़े-बड़े दिख रहे हैं और छोटे से में काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है। और नेक्स्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ ये Turtlevine. मैंने इससे एक, ये देखिए मैंने क्या बना दिया है। इसमें मैंने लीफ मोड और कोकोपीट और थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट डाल दिया है और छेद करके मैंने लगा दिया है। और कटिंग, ये भी मैंने कटिंग से लगाया है, अभी ये घना नहीं हुआ है और घना हो जाने के बाद काफ़ी अच्छा लुक देगा देगा। तो वीडियो के।